प्राथमिक आरोग्य कैन्द्र बोरवानी के खजूरी सब सेन्टर,जिला दाहोद, गुजरात में किया गया सफलतापूर्वक रसीकरण। इस रसीकरण के अवसर पर अखिल भारतीय बलाई महासभा रजिस्टर दिल्ली के संस्थापक एवं राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री बाबूलाल जी बछैर, पूर्व विधायक एवं युवा राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री दिलीप सिंह बामनीया के आदेश अनुसार अखिल भारतीय बलाई महासभा गुजरात प्रदेश के युवा प्रदेश अध्यक्ष राजेश सिसोदिया ने खुद तो वैक्सीन लिया और अपने अन्य साथियों को भी वैक्सीनेशन के लिए प्रोत्साहित किया। आपको बता दें कि राजेश सिसोदिया कोरोना को मात दे चुके हैं, परंतु इस बार समय के चलते वैक्सीनेशन में भाग लिया और सभी लोगों से वैक्सीन लगवाने की अपील की। इस अवसर पर अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार एवं सामाजिक संगठन के गुजरात प्रभारी श्री जैनू सिंह गणावा जी ने भी वैक्सीन लिया, जो खुद भी बीते दिनों कोरोना से ग्रस्त थे एवं लोगों से वैक्सीन लगवाने की अपील की। प्राथमिक आरोग्य कैन्द्र बोरवानी एवं खजूरी सब सेन्टर के डा हीरल देसाई एवं डा मनीषा ताबियाड़ और उनकी टीम एफ एच डब्ल्यू संगाडा सरंता बेन रमसुभाई, एफ एच डब्ल्यू गणावा साब नहब, एम पी एच डब्ल्यू पसाया विशाल भाई एवं आशा वर्कर डांगी टीना बेन और डोडियार गीता बेन की उपस्थिति में यह रसीकरण किया गया। रसीकरण के पूर्व लोगों की प्राथमिक जांच भी की गई और रसीकरण के पश्चात दवाइयां भी प्रदान की गई। लोगों ने बड़े ही उत्साह के साथ लिया भाग। अखिल भारतीय बलाई महासभा समस्त देशवासियों से अपील करती हैं कि वैक्सीन जरूर लगवाएं और दूसरों को भी जागरूक करें। अफवाहों पर विश्वास न करें और सरकार की गाइडलाइन का पालन करें। राजेश सिसोदिया, युवा प्रदेश अध्यक्ष।